नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ motorola edge 20 आपके पास प्रो है या फिर फ्यूजन है, तो यहाँ पे आप split screen का यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो split screen का यूज़ करने के लिए आप क्या करेंगे कि यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन आपको ऑन करनी है split screen में, तो आप यहाँ पे पहले वो एप्लीकेशन ऑन कर लेंगे, बीच वाला बटन दबा के मिनिमाइज़ कर लेंगे और यहाँ पे जो टास्क बार है, टास्क बार पे आप ऐसे करके खोल लेंगे उसको। तो यहाँ पे आपको जो आपको ऐप का आइकन देखने को मिल रहा है, आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे split screen का यूज़ देखने को मिल रहा है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। split screen ऐसे हो जाएगा और कहीं पे भी आप ऐसे टच करके आप देख सकते हैं कि यूट्यूब पीछे चला गया है, बाकी ये आपकी होम स्क्रीन है। होम स्क्रीन आप यहाँ पे ऑन कर लेंगे तो यहाँ पे आप कुछ भी ऑन कर लेंगे। जैसे मैंने क्रोम कर लिया है तो आप देख सकते हैं एक तरफ आपका यूट्यूब चल रहा है, एक तरफ आपका क्रोम चल रहा है। स्क्रीन को आप ऐसे करके छोटा या फिर बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे ऐसे करना चाहते हैं तो ये रोटेट भी हो जाएगा, रोटेट करना चाहते हैं तो, तो इस टाइप से आप कर लीजिएगा। और इसको हटाने के लिए आप ऐसे कर देंगे तो ये बैक हो जाएगा। तो इस टाइप से आप दो स्क्रीन को एक साथ यूज़ कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।